आप लोग एक सिनेरियो इमेजिन कीजिए जिसमें आप चार दोस्त मिलकर एक गेम खेल रहे जिसमें डाइस उछालना है और जिसका सिक्स सबसे पहले आता वो इस गेम को जीत जाएगा और जीतने के बाद जो लास्ट में सबका दान जो आया था उसको आपको प्रिंट करवा देना है। तो इसी तरह के कई सारे टास्कों को बहुत ही आसान बनाने के लिए आता है Circular linkedlist. तो कैसे आप सभी लोग आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Circular linkedlist के बारे में, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Circular linkedlist दरअसल कुछ भी नहीं है, एक बहुत ही छोटा सा चेंज है जो कि लीनियर linkedlist में आने वाला है, यानी कि सिंगल linkedlist में आने वाला है, जो कि बहुत ही छोटा सा है। तो ये वीडियो बहुत ज्यादा बड़ा नहीं होगा, तो वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा। जैसे कि ये मान लीजिए सिंगल linkedlist था, ये सिंपल चल रहा था, ये हेड था आपका, उसमें नेक्स्ट में सेवन नाइन टेन इस तरह से नेक्स्ट में स्टोर था। और जो नॉर्मल सिंगल linkedlist होता है उसमें क्या होता है कि जो लास्ट वाला एलिमेंट होता है उसके बाद नल स्टोर होता है। लेकिन Circular linkedlist में क्या होगा कि जो लास्ट वाला एलिमेंट है वो हेड को पॉइंट करने लग जाएगा। तो क्या हुआ कि थ्री सेवन नाइन टेन इस तरह से ये घूमने लग जाएगा। यानी कि आप अगर ये कंडीशन देकर प्रिंट करवा रहे हैं वाइल लूप में कि जो अगर हम लोग लास्ट पर पहुंचे, यानी कि last h dot next is equals to equals to null हुआ अगर, तो इसको क्या करो कि बंद कर दो, वाइल लूप को खत्म कर दो। तो अगर उस तरह से आप प्रिंट करवाते हैं तो ये कभी नहीं होने वाला। क्यों नहीं होने वाला? क्योंकि सर्कुलर लिस्ट जो linkedlist है वो कभी खत्म नहीं होगा, क्योंकि 11 के बाद वापस से 3 फिर 7 फिर 9 फिर 11 इस तरह से घूमते ही रहेगा। तो इसी तरह का होता है Circular linkedlist. इसमें बहुत ही छोटा सा चेंज है और बाद बाकी जो भी फंक्शन है वो पुराने वाले linkedlist की तरह ही आप परफॉर्म कर सकते हैं, इंसर्शन डिलीशन। आप कोई इसका इस्तेमाल बहुत सारा है, आप देख सकते हैं नेट पर क्या क्या इस्तेमाल आप इसका ले सकते हैं, आप नए तरह के प्रोग्राम बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा ये पुराना सिंगली linkedlist था जिसमें ए बी सी डी ये चार जो था यहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट था, यानी कि जो वैल्यू स्टोर कर रहा था वो नेक्स्ट स्टोर कर रहा था। हम लोग क्या करना है, जैसे कि यहाँ पर देखिए हेड में ए था उसका वैल्यू हंड्रेड, ए का वैल्यू हंड्रेड, उसके नेक्स्ट में बी फिर सी फिर डी, फिर जो डी था उसके नेक्स्ट में यहाँ पर नल था। तो हमें सिंपली से एक टास्क करना है, बहुत ही छोटा सा टास्क है। वो टास्क क्या है कि जो नल है उसको बराबर कर दो हेड के, जो डी का नेक्स्ट है उसको किसके बराबर कर दो, हेड के बराबर कर दो। तो क्या हुआ यहाँ पर कि ये जो हुआ यहाँ पर ये कभी एंड नहीं हो रहा, क्योंकि यहाँ पर जो ए है वो किसको पॉइंट कर रहा है, बी को, बी सी को, सी डी को, फिर डी किसको पॉइंट करने लग रहा है, ए को पॉइंट करने लग रहा है। तो इसी तरह का होता है Circular linkedlist. तो यहाँ पर मैंने सिंपल से प्रिंट करवा पर करवा के दिखाने के लिए यहाँ पर ये एक छोटा सा काम कर दिया। यहाँ पर यहाँ पर देखिए हेड ले रहा है, जो प्रिंट मेथड है वो हेड ले रहा है और हेड को एक वेरिएबल में स्टोर कर रहा है जो कि यहाँ पर एच है। हेड को नहीं स्टोर कर रहा है, हेड के नेक्स्ट को स्टोर कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर हम लोग सबसे पहले जो हेड वाला वैल्यू वो प्रिंट करवा दे रहे हैं। उसके बाद वाइल लूप के अंदर हम लोग घुस रहे हैं, while h not is equals to head, जब तक कि एच का वैल्यू हेड के बराबर नहीं हो जाता है, जब तक कि क्या नहीं हो जाता है, एच का वैल्यू हेड के बराबर नहीं हो जाता, तो प्रिंट करते रहो एच का value. H is equals to h dot next. यहाँ पर h not is equals to head क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि जब हम लोग लास्ट वाले एलिमेंट पर पहुंचेंगे तो वो किसका नेक्स्ट किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, हेड को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, यानी कि ए को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। तो इसको वाइल लूप को इसको बंद कर दो तो ये पूरे जो यहाँ पर Circular linkedlist है उसको यहाँ पर प्रिंट कर देगा। देख लेते क्या ये प्रिंट हो पा रहा है।
तो यहाँ पर देख लीजिए 100, 32, 15, 121 यहाँ पर आपका सिंपली से प्रिंट हो गया। आप कई तरह के प्रोग्राम्स इससे क्रिएट कर सकते हैं। इसके यूजेस को आप गूगल पर जाकर चेक कर सकते हैं, क्या क्या यूजेस होने वाला है, तरह तरह के प्रोग्राम्स चेक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं इसके अगली वाली वीडियो में। चैनल को करिए सब्सक्राइब, वीडियो करिएगा लाइक और वेबसाइट को विजिट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं इसके अगली वाली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।